नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vinu education point में। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे हम लोग सेट नंबर छः। कितना देखेंगे? सेट नंबर छः। इससे पहले हम लोग ध्यान रखेंगे एक से लेके पाँच तक का रिवीजन कर चुके हैं। आप अगर इसका रिवीजन नहीं किए तो जाके इसका भी फटाफट रिवीजन कर लीजिए, अलग प्लेलिस्ट बना दिए। और दोस्तों ध्यान रखेंगे ये खान सर का दोस्तों हम लोग सीरीज फोर लगा रहे हैं, इसमें ये सेट नंबर सिक्स है। सीरीज वन से लेके तीन तक दोस्तों यहाँ पे हम लोग एक सौ बीस प्लस प्लाटिक सेट लगा चुके हैं, एक सौ बीस प्लस सभी का दोस्तों अलग अलग प्लेलिस्ट बना दिए हैं, तो जाके उसका भी फटाफट रिवीजन कर लीजिए। और दोस्तों ध्यान रखेंगे ये पिछले दस वर्ष में पूछे गए इसमें शामिल है प्रश्न, और ये क्वेश्चन बैंक आप लोग मान के चल सकते हैं। री एग्जाम दो हज़ार चौबीस के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सेट ये रहने वाला है। और सुन ध्यान रखना, डेली आप लोग सेट लगाएंगे, डेली सेट आठ बजे लगाएंगे, डेली आठ बजे आ, सेट आता है। अगर आपको जब भी टाइम मिले, ये नहीं बोल रहे आठ ही बजे लगाना, लेकिन आपको जब भी टाइम मिले सेट जरूर लगाइए। सेट अगर नहीं लगाएंगे ना तो अभी दोस्तों जो आपका सत्तर प्लस नंबर आ रहा है वो आपका फिर घट जाएगा, फिर दोस्तों लाने में सत्तर बहुत ही मुश्किल होता है। इसलिए रनिंग में रहिए, एग्जाम जब होगा दोस्तों आपका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे इसको। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना एंड इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना। और दोस्तों अगर इसका pdf चाहिए तो pdf आपको मिल जाएगा Telegram चैनल पे, Telegram ज्वाइन करके आप pdf भी ले सकते हैं, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, क्या पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कह रहा है कि अंतःस्थ व्यंजन कौन सा है। अंतःस्थ व्यंजन आपसे पूछा जा रहा है। दोस्तों ध्यान रखेंगे अंतःस्थ दोस्तों जो संख्या होता है व्यंजन का कितना होता है, तो याद रखेंगे टोटल चार होता है। कितना? चार होता है। कौन कौन सा होता है, तो याद रखेंगे यहाँ पे य, र, ल और व, ये चारों दोस्तों क्या है आपका अंतःस्थ व्यंजन है, ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे देख लीजिए ऑप्शन में कौन सा है, तो य है, ऑप्शन यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पे क्या पूछा है कि निम्नलिखित में से कार्य कौन सा शब्द तत्सम है। देखिए तत्सम आपसे पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे राइट आंसर आपका अग्र, क्या होगा ये अग्र, ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से करके कौन सा शब्द आंख का पर्यायवाची शब्द नहीं है। आंख का पर्यायवाची शब्द ऑप्शन में नहीं है, बताना है। राइट आंसर अतुल, अतुल दोस्तों आंख का पर्यायवाची शब्द नहीं है, लेकिन याद रखेंगे चक्षु, उसके बाद दृग, उसके बाद अक्षी, ये सब दोस्तों क्या है आंख का पर्यायवाची शब्द है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि उचित विलोम शब्द का चयन करना है। उचित विलोम का, तो यानी कि दोस्तों अर्वाचीन का आपसे विलोम पूछा जा रहा है, किसका? अर्वाचीन से। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका प्राचीन होगा, क्या होगा ये प्राचीन, ऑप्शन यहाँ से क्या होगा बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है कि पंच, क्या यहाँ पे पंच शब्द का अनेकार्थ शब्द नहीं है, पंच शब्द का अनेकार्थ शब्द यहाँ पे नहीं है आपसे पूछ जा रहा है। तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। ये दोस्तों पंचानन, पंचानन दोस्तों जो है एक पंच का अनेकार्थ शब्द नहीं है, ऑप्शन यहाँ से डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से कह रहा है कि पीछे चलने वाला, पीछे चलने वाला शब्द समूह है, तो दोस्तों एक शब्द आपको बताना है। तो याद रखेंगे दोस्तों इसके लिए एक शब्द क्या होगा, यानी कि पीछे चलने वाला को क्या कहेंगे, राइट आंसर अनुगत, क्या होगा ये अनुगत, ऑप्शन यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट पे पूछ रहे कि कला का अंतिम और सर्वोच्च ध्येय सौंदर्य है। क्या यहाँ पे सौंदर्य है? वाक्य में कितने विशेषण है, कितने विशेषण है आपसे पूछा जा रहा है। तो याद रखेंगे दोस्तों इसमें तीन है, कितना है? तीन। ऑप्शन आपका डी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि जल्दी, क्या यहाँ पे जल्दी में कौन सा समास है? तो जल्दी में दोस्तों याद रखेंगे कौन सा समास हो जाएगा, तो याद रखेंगे तत्पुरुष। क्या होगा ये? तत्पुरुष। ऑप्शन यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। और दोस्तों द्वंद्व समास के बारे में याद रखेंगे जिसका दोनों पद प्रधान होता है, ठीक है, उसे हम लोग द्वंद्व समास बोलते हैं। और इसका उदाहरण क्या होता है? प्रतिदिन हो गया, रात दिन हो गया, माता पिता हो गया, ये सब क्या है? द्वंद्व समास के उदाहरण है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि तीन लोक से मथुरा नियारी का अर्थ यहाँ पे क्या है? तीन लोक से मथुरा नियारी का अर्थ आपको क्या है? याद रखेंगे दोस्तों ये सबसे निराला, ऑप्शन यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि प्रत्यक्ष के द्वारा अप्रत्यक्ष का चमत्कारपूर्ण वर्णन किस अलंकार का लक्षण है? किस अलंकार का लक्षण है? इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, ये अनुमान। क्या होगा ये? अनुमान। ऑप्शन यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए इंग्लिश है, इंग्लिश हम दोस्तों बार बार बोल रहे हैं, कोई भी स्किप नहीं करेंगे, डेली रिवीजन करेंगे, दो तीन नंबर आपका दोस्तों जरूर सही होगा, दो तीन नंबर ही दोस्तों चाहिए मिनिमम। दोस्तों दस में अगर दस पूछे तो तीन से चार क्वेश्चन आपको सही करना है ओनली, तो इसलिए डेली भी रिवीजन करेंगे तो आपका तीन से चार क्वेश्चन सही हो जाएगा, ठीक है। तीन से चार क्वेश्चन आता है आपका मेरिट बन जाएगा यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे politician make money promises but very dash of them are implemented. तो यहाँ पे दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? राइट आंसर ए हो जाएगा, ये फ्यू हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि in the following question question find out which part of sentence, ठीक है, if there is no error, no error यहाँ पे आपको दोस्तों यहाँ पे बताना है कि make your answer as no error, यानी कि दोस्तों दिया हुआ है आपको नो एरर यहाँ पे चुनना है। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों आपका देखेंगे क्या है, डेविड हैज बीन, ये आपका क्या है दोस्तों आपका, ये आपका नो एरर है, ऑप्शन यहाँ से यही दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, ये आपका यहाँ से ए आपका राइट रहेगा, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि fill in the blank with correct, यहाँ पे ऑप्शन, करेक्ट ऑप्शन के साथ आपको फिल इन द ब्लैंक भरना है। देखिए dash you tell me the way to the station please, ये राइट आंसर आपका क्या होगा, कुड हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, डी आपका राइट होगा, यानी कि कुड यू हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि fill in the blank with the correct preposition, क्या यहाँ पे प्री पोजिशन आपको चुनना है। देखिए there was a small table dash the bed on which there was a book, तो यहाँ पे दोस्तों याद रखेंगे इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, ये बी साइड, क्या होगा ये बी साइड, ऑप्शन यहाँ से डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछा जा रहा है, पूछा जा रहा है आपसे दोस्तों यहाँ पे कि इनकरेक्ट इनडायरेक्ट यहाँ पे स्पीच सेंटेंस यानी कि will in the गॉब, यानी कि will in the, यानी दोस्तों जो दिया हुआ है इनडायरेक्ट स्पीच में आपको बदलना है। देखिए क्या यहाँ पे Catherine said I was walking along the street, right answer आपका क्या हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, क्या होगा ये बी हो जाएगा। Catherine said the she had been walking यहाँ पे along with, along the street, option यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि which is the correct spelling, यानी कि दोस्तों करेक्ट स्पेलिंग वाला वर्ड यहाँ पे चुनना है। तो याद रखेंगे दोस्तों ये वियोग दोस्तों आपका सही लिखा, ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछा जा रहा है कि फाइंड द करेक्ट सेंटेंस, क्या यहाँ पे find the correct sentence, right answer आपका क्या होगा, ये ई हो जाएगा। क्या होगा ये, he is one of दो those दोस्तों बॉयज who are wicked, option आपका ए यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछा जा रहा है कि what is the antonym of insol insolent insolvent, क्या यहाँ पे इंसॉल्वेंट, यानी कि दोस्तों एंटोनम मतलब क्या होता है, उल्टा, क्या होता है, उल्टा होता है। तो इसका किसका मांगा जा रहा है, इंसॉल्वेंट का। राइट आंसर आपका क्या होगा, आपका वेल्दी हो जाएगा। क्या होगा ये वेल्दी, ऑप्शन यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा, वेल्थी, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है कि active voice of the following sentence, देखिए the notice has been alternate altered altered, तो यहाँ पे दोस्तों इसका राइट आंसर बी होगा, ये someone has altered this notice, option B हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछा जा रहा है, ग्रामेटिकल दोस्तों आपसे जो है correct sentence out of the given option, ठीक है, चूज करना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपका बी हो जाएगा, he parked the car in front of the bakery, option आपका बी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे देखेंगे अब क्या है, यहाँ पे पाटलिपुत्र के संस्थापक, क्या यहाँ पे पाटलिपुत्र के संस्थापक है, तो कौन है दोस्तों, याद रखेंगे उदयन। कौन है ये, उदयन, ऑप्शन आपका क्या होगा, ए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है कि विश्व का पहला गणतंत्र दोस्तों जो वैशाली में यह किसके दौरान स्थापित किया गया था, यानी कि दोस्तों पहला गणतंत्र दोस्तों जो है वैशाली का रहा है कि वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था विश्व का पहला गणतंत्र, याद रखेंगे दोस्तों इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, ये लिच्छवी के द्वारा, किसके द्वारा, लिच्छवी, ऑप्शन यहाँ से डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछा जा रहा है, कह रहे कि सेंड्रोकोटस, क्या यहाँ पे सेंड्रोकोटस से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान किसने करवाई, तो सेंड्रोकोटस से दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान किसने करवाई, तो याद रखेंगे विलियम जोन्स। कौन है ये, विलियम जोन्स, ऑप्शन आपका ए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। और दोस्तों ध्यान रखना ये जो है हम लोग देख रहे हैं खान सर का सीरीज फोर में दोस्तों सेट नंबर छः, कितना, सेट नंबर छः। इससे पहले हम लोग एक से लेकर पाँच तक का रिवीजन कर चुके हैं, आप अगर उसका रिवीजन नहीं किए तो जाके उसका भी फटाफट रिवीजन कर लीजिए। और दोस्तों ध्यान रखना सीरीज वन टू थ्री तीनों में अगर मिला दे तो 120 प्लस यहाँ पे हम लोग प्रैक्टिस सेट लगा चुके हैं, ठीक है, सीरीज खान सर का सीरीज में। और दोस्तों ध्यान रखना जो भी टॉप प्रकाशन है मार्केट में सभी का अगर टोटल मिला दे तो यहाँ पे 160 प्लस यहाँ पे हम लोग सेट प्रैक्टिस लगा चुके हैं, ठीक है। 160 प्लस दोस्तों बहुत ही ज़्यादा होता है, जो डेली यहाँ पे प्रेजेंट है, यानी कि डेली जो सेट लगा रहा है उसका 70 प्लस नंबर आना शुरू हो गया है, यानी कि दोस्तों वो पास हो जाएगा, यानी कि 70 प्लस जिसका आ रहा है हंड्रेड परसेंट वो सेफ रहिए, आपका रिजल्ट होगा। इसलिए डेली आपसे कह रहे हैं डेली आप सेट जरूर लगाइए। आठ बजे मॉर्निंग में सेट आता है, ध्यान में रखेंगे आठ बजे आपको सेट लगाना है डेली मॉर्निंग में, ध्यान रखना। आपको जब टाइम मिले लगाना है, लेकिन कम से कम एक सेट आप डेली लगाते रहिए, ढीला नहीं पड़ना है, ढीला पड़ जाएंगे तो फिर आपका सत्तर से नंबर कम हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज़ को। जहाँ पे दोस्तों आपको दिक्कत हो रहा है कॉमेंट कीजिए, उसके बाद हम रिप्लाई देंगे कि क्या करना है, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज़ को।
नेक्स्ट यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है कि अशोक के ब्राह्मी, क्या यहाँ पे अशोक के ब्राह्मी अभिलेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? तो कौन दोस्तों पढ़ा था ब्राह्मी अभिलेख को? तो याद रखेंगे प्रिंसेप। कौन होगा ये? प्रिंसेप। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा? ए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं कि हुमायूं ने चुनार दुर्ग के प्रथम बार दोस्तों आक्रमण कब किया था? चुनार दुर्ग पे कह रहे कि प्रथम बार आक्रमण कब किया था? तो याद रखें इसका राइट आंसर आपका क्या होगा? ए हो जाएगा। ये 1532 में। ऑप्शन यहाँ से ए आपका राइट होगा। दोस्तों ध्यान रखेंगे चुनार दुर्ग है कहाँ? तो याद रखेंगे ये यूपी में। कहाँ है ये? यूपी में। यूपी में भी जगह याद रखना है मिर्जापुर में। कहाँ ये? मिर्जापुर में है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि जगदीशपुर के किस व्यक्ति ने अठारह सौ सत्तावन के विप्लव में क्रांतियों कार्य का नेतृत्व किया था? यानी कि अठारह सौ सत्तावन के क्रांति में कह रहा है कि जगदीशपुर से नेतृत्व किसने किया था? तो याद रखेंगे वीर कुंवर सिंह। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा? ए आपका राइट हो जाएगा। और दोस्तों ध्यान रखना अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पूछे आपसे कि कब शुरू हुआ था, तो याद रखेंगे दस मई को। कब शुरू हुआ था ये? दस मई को। इसका प्रतीक क्या था? तो रोटी और कमल, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है? कह रहा है कि लॉर्ड कर्जन, क्या यहाँ पे लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन रद्द कब किया, यानी कि किस वर्ष रद्द किया था? तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर उन्नीस सौ ग्यारह। क्या होगा ये? उन्नीस सौ ग्यारह। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछा जा रहा है कि महात्मा गांधी ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन क्यों किया? खिलाफत आंदोलन का महात्मा गांधी ने समर्थन क्यों किया? याद रखेंगे इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। इन्होंने दोस्तों किया था अंग्रेजों ने अंग्रेज के खिलाफ, क्या यहाँ पे गांधी जी ने अंग्रेज के खिलाफ अपने आंदोलन में भारतीय मुसलमान का सहयोग प्राप्त करना चाहा था, यानी कि दोस्तों इसका राइट आंसर बी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि गांधी जी ने कहा कि भारत में पहली बार सत्याग्रह आंदोलन बिहार में कहाँ प्रारंभ किया था? दोस्तों ध्यान रखना, जब दोस्तों पहली बार ये लौट के आया था दक्षिण अफ्रीका से, कब आया था? तो 9 जनवरी को। कब आया था? 9 जनवरी 1915 को आए थे। और दोस्तों 9 जनवरी को हम लोग उस किस दिन से किस दिन के रूप में मनाते हैं? तो याद रखेंगे राष्ट्रीय यानी कि भारतीय प्रवासी दिवस। क्या मनाते हैं? भारतीय प्रवासी दिवस के रूप में मनाते हैं 9 जनवरी को, जिस दिन ये गांधी जी लौट के आए थे दक्षिण अफ्रीका से, ध्यान रखना। और दोस्तों आते ही इन्होंने दोस्तों जो है इनको जो है गोपाल कृष्ण गोखले जो है इसका राजनीतिक गुरु, उसके कहने पे इन्होंने दोस्तों जो है भारत का भ्रमण शुरू किया था एक साल के लिए। भारत का भ्रमण के दौरान दोस्तों इन्होंने जब दोस्तों आया लखनऊ में, तब लखनऊ में दोस्तों इन्वाइट किया कौन? तो रामचंद्र शुक्ल। रामचंद्र शुक्ल दोस्तों बिहार में कहाँ से था? चंपारण से। तब दोस्तों इन्होंने चंपारण में नील विद्रोह के जो दोस्तों जो है उसके रिगार्डिंग ये अपना जो आंदोलन किया था, यानी कि सत्याग्रह किया था, नील सत्याग्रह, जिसे हम लोग नील सत्याग्रह के नाम से भी जानते हैं और चंपारण सत्याग्रह के नाम से भी जानते हैं। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा आपका? डी हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। यानी कि दोस्तों कौन बुलाया था? रामचंद्र शुक्ल, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पे क्या पूछा जा रहा है कि यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला, क्या यहाँ पे एक यूरोप की पर्वत श्रृंखला आपको बताना है कि कौन सा है? ऑप्शन में दोस्तों आपका क्या है? अल्पास। अल्पास दोस्तों ये है एक यूरोप का क्या है? पर्वत श्रृंखला यह है। नेक्स्ट पे क्या पूछा है कि ग्रेट बैरियर रीफ, क्या यहाँ पे ग्रेट बैरियर रीफ डैश के समीप स्थित है? तो ग्रेट बैरियर रीफ दोस्तों कहाँ स्थित है? याद रखेंगे आपका ऑस्ट्रेलिया के समीप है। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा? सी आपका राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है कि कह रहा है कि किस संविधान संशोधन द्वारा कह रहा है कि बिल के द्वारा वोट वोट देने का अधिकार, क्या यहाँ पे वोट देने का अधिकार कह रहा है कि 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था। तो याद रखेंगे दोस्तों इन्होंने ये कब किया था, तो इकसठवां संविधान संशोधन के तहत उन्नीस सौ नवासी, यानी कि इकसठवां संविधान संशोधन कब हुआ, उन्नीस सौ नवासी में, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पे क्या पूछा जा रहा है कि यदि करे कि राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का पद खाली हो तो भारत के राष्ट्रपति के पद कौन दोस्तों लेता है, यानी कि दोस्तों दोनों खाली हो, उपराष्ट्रपति या राष्ट्रपति दोनों नहीं हो तो भारत के उपराष्ट्रपति का पद दोस्तों कौन भरेगा, तो याद रखेंगे भारत के मुख्य न्यायाधीश। ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे, बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि हमारे देश संविधान के अनुसार, क्या यहाँ पे हमारे संविधान के अनुसार राज्यसभा का कार्यकाल होता है, तो दोस्तों ध्यान रखेंगे राज्यसभा का कितना कार्यकाल होता है, तो याद रखेंगे ये आपका क्या होगा, ये समाप्त होने का विषय नहीं है इसमें, ठीक है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। जो है इसमें क्या होता है तो प्रत्येक दोस्तों दो वर्ष पे एक तिहाई सदस्य क्या होता है, अवकाश प्राप्त होता है, ठीक है, प्रत्येक दो वर्ष पे एक एक तिहाई सदस्य क्या होता है, अवकाश लेता है, उसके बाद दोस्तों नया उस पर फिर से लिया जाता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पे क्या पूछा जा रहा है, नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है कि राजकोषीय घाटा, क्या यहाँ पे राजकोषीय घाटा है, तो राजकोषीय घाटा दोस्तों क्या है, तो याद रखेंगे डी हो जाएगा। ये क्या होगा, बजटीय घाटे का योग एवं सरकार का ऋण बाजार तथा दायित्व, ऑप्शन यहाँ से डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है कि इंद्रधनुषीय क्रांति, क्या यहाँ पे इंद्रधनुषीय क्रांति का संबंध किससे है, तो दोस्तों ध्यान रखेंगे हरित क्रांति भी इसके अंतर्गत आता है, श्वेत क्रांति भी आता है और नीली क्रांति भी आता है। ऑप्शन यहाँ से डी हो जाएगा, इनमें से सभी हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा यानी कि कोष यानी कि नगद कोष अनुपात जिसको हम लोग सी आर आर बोलते हैं में कमी की जाती है, तो इसका दोस्तों साख सृजन पर प्रभाव पड़ेगा, यानी कि दोस्तों क्या प्रभाव पड़ेगा, तो याद रखना ये वृद्धि हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है कि राधा मोहन कप, क्या यहाँ पे राधा मोहन कप का संबंध किस खेल से है, तो राधा मोहन कप दोस्तों याद रखेंगे पोलो से, किससे है, पोलो से, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। और दोस्तों याद रखेंगे पोलो में कितने खिलाड़ी होता है, तो याद रखना चार। कैसे याद रखेंगे, देखिए प एक शब्द हो गया, औ का एक शब्द, ल एक शब्द हो गया और ओ का एक शब्द, इस प्रकार से याद रखेंगे आप चार खिलाड़ी होते हैं। और वाटर पोलो पूछ दे तो वाटर दोस्तों तीन शब्द का तीन अक्षर का हो गया तो सात हो जाएगा। वाटर पोलो पूछे, वाटर पोलो पूछे तो कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। फुटबॉल में कितना खिलाड़ी होता है, ग्यारह। टेनिस में दोस्तों एक या कितना होता है, दो होता है, एक या दो। और दोस्तों ध्यान रखेंगे क्रिकेट में कितना होता है, ग्यारह होता है। सभी को याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर, क्या यहाँ पे प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर का है कहाँ अवस्थित है, तो ये कहाँ है दोस्तों, हम्पी में। कहाँ ये हम्पी कर्नाटक, ऑप्शन आपका सी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि बुद्ध को परिनिर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ, देखिए बुद्ध को परिनिर्वाण दोस्तों कहाँ प्राप्त हुआ, तो याद रखेंगे कुशीनगर में। क्या होगा ये कुशीनगर, ऑप्शन यहाँ से बी हो जाएगा। यानी कि दोस्तों बुद्ध के मृत्यु जब हुआ था उसे हम लोग परिनिर्वाण के नाम से जानते हैं, और दोस्तों इसका मृत्यु कहाँ हुआ था याद रखेंगे कुशीनगर में, ध्यान रखना है।
नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है कि विजयनगर साम्राज्य का है, यानी कि विजयनगर राज्य का है कि किस नदी के किनारे स्थित था? तो याद रखें दोस्तों ये कौन सा नदी के किनारे है? तो आपका तुंगभद्रा नदी के किनारे। ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट होगा। दोस्तों ध्यान रखना, विजयनगर का स्थापना पूछे किसने किया तो याद रखेंगे हरिहर एवं बुक्का किया। ये कब किया तो याद रखेंगे 1336 में, ठीक है। और इसका राजधानी कहाँ है तो याद रखेंगे हम्पी में। कहाँ है? हम्पी कर्नाटक में। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि भारत में राष्ट्रगान को संविधान सभा द्वारा कब ग्रहण किया गया? क्या यहाँ पे ग्रहण किया गया? तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, ये 24 जनवरी 1950। ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछा कि भारत का संविधान लिखा गया था। दोस्तों सभी को याद है कितना दिन में लिखा गया था? दो वर्ष ग्यारह महीना और अठारह दिन में, ठीक है। तो यानी कि क्या हुआ, ये दो वर्ष के अधिक हुआ लेकिन तीन वर्ष से यहाँ पे कम। ऑप्शन यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों में प्रावधानों के अंतर्गत करके भारत सरकार ने भारत रत्न एवं पद्मश्री को प्रारंभ किया है, किस अनुच्छेद के तहत? तो याद रखें दोस्तों इन दो किस किसमें अनुच्छेद में वर्णन है तो याद रखें अनुच्छेद अठारह में, कितना में? अठारह में है भारत रत्न एवं पद्मश्री। ध्यान रखेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये। और अनुच्छेद सत्रह में क्या है तो याद रखेंगे छुआछूत, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं अस्पृश्यता बोलते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला का है कि भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर है? भारत की दोस्तों कौन सा जिला है जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर है? तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, किन्नौर। क्या होगा ये? किन्नौर, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछा जा रहा है, पूछ रहा है कि पूर्ति, क्या यहाँ पे पूर्ति अपनी मांग का सृजन स्वयं करती है, यह किसका कथन है? पूर्ति अपनी मांग का सृजन स्वयं करती है, यह किसका कथन है? तो याद रखेंगे जेबी से, किसका ये जेबी से, ऑप्शन आपका बी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी दोस्तों महान्यायवादी होता है। कौन होता है? महान्यायवादी, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। और महान्यायवादी के दोस्तों हम लोग क्या बोलते हैं इंग्लिश में? अटॉर्नी जनरल। क्या बोलते हैं? अटॉर्नी जनरल। और दोस्तों इसका जो कितने अनुच्छेद के तहत इसका गठन होता है या निर्वाचित होता है तो याद रखना आपका अनुच्छेद छिहत्तर, कितना? अनुच्छेद छिहत्तर के तहत। यहाँ पे भारत सरकार का है, लेकिन यहाँ पे अगर राज्य सरकार आपसे पूछ दे कि राज्य सरकार का पदम प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है तो याद रखेंगे महाधिवक्ता। क्या होता है? महाधिवक्ता, जिसको इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं एडवोकेट जनरल, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि निम्न में से कार्य किसे राज्यपाल द्वारा नियुक्त नहीं किया जाता है? तो राज्यपाल के दोस्तों द्वारा नियुक्त नहीं किया जाएगा तो याद रखेंगे उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, इसको दोस्तों राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है, ऑप्शन यहाँ से डी हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि राज्यसभा का सभापति चुना जाता है। देखिए राज्यसभा का सभापति चुना जाता है तो याद रखेंगे संसद के सभी सदस्य द्वारा, ऑप्शन आपका डी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि डियोगो, क्या यहाँ पे डियागो गार्सिया का कि कहाँ स्थित है? डियागो गार्सिया दोस्तों कहाँ है? तो याद रखेंगे आपका हिंद महासागर में। कहाँ ये? हिंद महासागर, ऑप्शन आपका बी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्य कि एक राजकोषीय नीति का घटक नहीं है? क्या यहाँ पे राजकोषीय नीति का घटक आपसे पूछा है कि नहीं है, तो याद रखेंगे व्यापार नीति। क्या होगा ये? व्यापार नीति, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा।
नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है कि मौर्य में, मौर्य काल में कह रहा है कि सीता से क्या तात्पर्य था, यानी कि मौर्य काल में दोस्तों कह रहा है कि सीता से क्या तात्पर्य था, तो याद रखेंगे ये राजकीय भूमि से प्राप्त आय। क्या था ये? राजकीय भूमि से प्राप्त आय। ऑप्शन आपका सी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से कह रहा है कि कौन राज्य सरकार का कानूनी सलाहकार होता है? राज्य सरकार का दोस्तों कानूनी सलाहकार कौन होता है? याद रखेंगे इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, महाधिवक्ता। अभी हम लोग देखें प्रथम दोस्तों होता है राज्यसभा का प्रथम विधि अधिकारी भी होता है महाधिवक्ता। ऑप्शन यहाँ से बी आप ध्यान रखेंगे। इसी के दोस्तों हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं? एडवोकेट जनरल। क्या बोलते हैं? एडवोकेट जनरल बोलते हैं, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि सर्वाधिक अस्थायी पारिस्थितिकी तंत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? सर्वाधिक अस्थायी, तो सबसे दोस्तों शांत कौन सा रहता है? तो याद रखेंगे आपका महासागर। ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे? सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है, कह रहा है कि अकबर की इच्छा अनुसार किसने रामायण का फारसी में अनुवाद करवाया था, यानी कि दोस्तों किया था, यानी कि अकबर ने कह रहा है कि रामायण का फारसी में अनुवाद किसने किया था, यानी कि दोस्तों किसने करवाया था, तो याद रखेंगे अकबर ने। और किसने किया था, तो याद रखेंगे दोस्तों ये बदायूनी। क्या होगा ये? अब्दुल कादिर बदायूनी। ऑप्शन आपका बी यहाँ से राइट जगह ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि त्रिपिटक, क्या यहाँ पे त्रिपिटक ग्रंथ कह रहा है कि किस धर्म से संबंधित है, तो त्रिपिटक ग्रंथ दोस्तों याद रखेंगे किस धर्म से हो जाएगा आपका? बौद्ध धर्म से। ऑप्शन आपका बी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि मौद्रिक, क्या यहाँ पे मौद्रिक एवं उदार नीति निम्नलिखित में से किसके द्वारा घोषित की जाती है? तो मौद्रिक एवं उदार नीति दोस्तों किसके द्वारा घोषित किया जाता है, तो याद रखेंगे ये भारतीय स्टेट बैंक। क्या होगा ये? भारतीय स्टेट बैंक। ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट जगह ध्यान रखेंगे। और दोस्तों आपसे पूछे कि भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना जो कि पूछा जाता है तो एक अप्रैल, एक अप्रैल दोस्तों याद रखना आपको 1935 में, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इन मुंबई में, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पे क्या पूछे कि राजा मान सिंह को कह रहे कि बिहार प्रांत का प्रजापति प्रांतपति कह रहे कि किसने नियुक्त किया था राजा मान सिंह को, तो कौन किया था? तो याद रखेंगे आपका अकबर। कौन होगा ये? अकबर, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि विश्व व्यापार संगठन की दोस्तों मंत्री स्तरीय बैठक कह रहे कि तेरह दोस्तों तेरह चौदह मई को 2019 के मध्य ये कहाँ आयोजित किया गया था? ये दोस्तों कहाँ किया गया था? याद रखेंगे नई दिल्ली। ऑप्शन आपका बी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि सी एट एल, क्या यहाँ पे सी एट कह रहा है कि सी एट इंटरनेशनल क्रिकेट एवं बैट्समैन ऑफ द ईयर का विजेता किसे चुना गया है? तो कौन है दोस्तों? इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, ये विराट कोहली। ऑप्शन आपका सी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछा जा रहा है, देखिए क्या यहाँ पे हेक्सा क्लोरोबेंजीन, क्या यहाँ पे हेक्सा क्लोरोबेंजीन को क्या कहते हैं, यानी कि दोस्तों और किस नाम से जानते हैं, तो याद रखेंगे गैमेक्सिन। ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट होगा। और दोस्तों क्वेश्चन को ध्यान रखेंगे, बिहार एसएससी में ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज को। नेक्स्ट है देखिए यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि टेलीविजन की खोज किसने किया, तो टेलीविजन का दोस्तों खोज किसने किया, तो याद रखेंगे जेएल बियर्ड। ऑप्शन आपका बी यहाँ से राइट जगह। और दोस्तों अगर ध्यान रखना यहाँ से एक क्वेश्चन यहाँ से कि कब किया आपसे पूछे, तो याद रखना 1926 में। कब? 1926 में।
नेक्स्ट पे क्या पूछे कि लार ग्रंथियों के द्वारा निम्नलिखित में से दोस्तों कौन सा एंजाइम उत्पादित होता है। लार ग्रंथि द्वारा दोस्तों करें कि कौन सा एंजाइम उत्पादित होता है, तो याद रखें दोस्तों कौन सा होता है, तो आपका बी हो जाएगा ये टाइलिन। क्या होता है ये टाइलिन, ऑप्शन आपका बी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि माइक्रोवेव, क्या यहाँ पे माइक्रोवेव ओवन में किस जिस दोस्तों माइक्रोवेव ट्यूब का उपयोग करते हुआ दोस्तों होता है, तो वो दोस्तों क्या होता है, तो याद रखें आपका सी हो जाएगा। ये क्या होता है, मैग्नेट्राइन ट्यूब होता है, ऑप्शन आपका सी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक घटकों में कौन उत्पादक का घटक है। क्या यहाँ पे उत्पादक का घटक आपसे पूछा जा रहा है, तो याद रखें दोस्तों हरे पौधे, ऑप्शन आपका क्या होगा यहाँ पे डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक है गैस समूह यानी कि कौन सा गैस का समूह कारक ग्रीन हाउस गैस में योगदान देता है, ग्रीन हाउस गैस है बताना है। याद रखेंगे दोस्तों आपका क्या हो जाएगा ये कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन, ऑप्शन आपका क्या होगा यहाँ पे डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि फल को पकाने वाला हार्मोन, क्या यहाँ पे फल को पकाने वाला हार्मोन तो कौन सा होता है एथिलीन, ऑप्शन आपका यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि वह जीव कौन सा है जो वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है, क्या यहाँ पे वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है, तो कौन सा होगा लाइकेन, ऑप्शन आपका यहाँ से सी आपका राइट जगह ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि बिजली का बल्ब निम्नलिखित में से किससे रेटेड होता है, किससे रेटेड होता है यानी कि अर्धित होता है बताना है। तो याद रखें दोस्तों आपका शक्ति और वोल्टता से, ऑप्शन आपका बी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि जिन पदार्थों में अत्यंत विद्युत प्रतिरोधकता होता है यानी कि प्रतिरोध होता है उसे क्या कहते हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा दोस्तों जो है विद्युत प्रतिरोध होता है, याद रखेंगे उसे दोस्तों हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो विद्युत रोधी के नाम से। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा आपका बी सी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछा जा रहा है कि आदर्श वोल्ट मीटर की दोस्तों जो है प्रतिरोधकता कितनी होती है आदर्श वोल्ट मीटर के, तो याद रखेंगे कितना होता है आपका ये असीमित हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ से क्या होगा आपका ए आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे देखिए क्या पूछ रहे हैं कि वायु में कह रहा है कि 400 मीटर पर सेकेंड की चाल से चलती हुई ध्वनि का तरंग की लंबाई कितना दिया है आपका 80 सेंटीमीटर। देखिए यहाँ पे सेंटीमीटर यहाँ पे मीटर है, ठीक है। तो ध्वनि का तरंग आपको निकालना है, यानी कि तो ध्वनि तरंग की दोस्तों आपसे आवृत्ति मांगा जा रही है, एन आपसे मांग रहा है। तो देखिए भी बराबर दोस्तों क्या होता है आपका एन लैम्डा, क्या होता है भी बराबर एन लैम्डा, यहाँ से एन मांग रहे थे एन बराबर क्या हो जाएगा भी बटे आपका लैम्डा हो जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देखिए मीटर में, यहाँ पे सेंटीमीटर में, इसको दोस्तों 100 से गुना करेंगे तो ये भी सेंटीमीटर में आ जाएगा। तो 400 और गुना आप कर लीजिए 100 बटे आपका देखिए लैम्डा कितना दिया है आपका 80 सेंटीमीटर, तो 80 देखिए आठ पंचे आपका 40 हो गया, कितना आठ पंचे चालीस, और देखिए यहाँ पे क्या हो गया 500, यानी कि दोस्तों ये 500 हर्ट्ज हो जाएगा आपका क्या आवृत्ति हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ से आपका बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट टाइम पे क्या पूछ रहे हैं कि एसी को डीसी में रूपांतरित करने के लिए प्रयुक्त साधन को क्या कहते हैं। एसी को दोस्तों डीसी में बदल रहा है, तो याद रखेंगे इसको कौन बदल रहा है, तो आपका डिस्तकारी, क्या होगा ये डिस्तकारी, ऑप्शन यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि सबसे बढ़िया रोधी इंसुलेटर कौन सा है? सबसे बढ़िया रोधी इंसुलेटर यानी कि दोस्तों सबसे बढ़िया इंसुलेटर ऑप्शन में बताना है कि कौन सा है। याद रखेंगे आपका सी हो जाएगा, ये कांच। क्या होगा? ये कांच, ऑप्शन आपका सी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि जो ठोस उच्च ताप पर विद्युत का वहन करते हैं परंतु न्यूनतम ताप पर नहीं करते हैं, वो क्या कहलाता है? यानी कि दोस्तों जो ठोस उच्च ताप पर विद्युत का वहन करता है लेकिन अगर वही न्यूनतम ताप हो जाए तो वो नहीं करेगा, इसे दोस्तों हम लोग क्या नाम से जानते हैं? याद रखें आपका अर्धचालक। क्या होगा ये? अर्धचालक, ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि धारावाहक, क्या यहाँ पे धारावाहक चालक किससे संबंध होता है? धारावाहक चालक दोस्तों किससे संबंध होता है? तो याद रखें आपका विद्युत क्षेत्र से। क्या होगा ये? विद्युत क्षेत्र, ऑप्शन आपका बी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछा है कि धारावाहक तार दोस्तों का कि कैसा होता है? देखिए धारावाहक तार दोस्तों कैसा होता है, याद रखेंगे आपका सी हो जाएगा, ये न्यूट्रल होता है। क्या होता है? न्यूट्रल, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है कि एक घड़ी के दोस्तों का है सुई का कोणीय यहाँ पे चाल कितना होता है? सुई का दोस्तों कोणीय चाल कितना होता है? याद रखेंगे मिनट की यहाँ पे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको मिनट में यानी आपको दोस्तों मिनट की सुई की दोस्तों यहाँ पर कार्य कोणीय चाल क्या होता है? तो दोस्तों सबसे पहले क्या होता है? रेडियन पर सेकेंड होता है, यहाँ पे मिनट है तो पाए दोस्तों यहाँ पे टू पाए बट्टे आपका क्या हो जाएगा? साठ गुना साठ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दो तिया छः, देखिए छतरी अठारह, यानी कि दोस्तों पाए बट्टे आपका कितना निकला? अठारह सौ, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ से राइट हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पे क्या पूछा, देखिए निम्नलिखित कथन में बताना है कि असत्य कथन आपको कौन सा है। असत्य कथन दोस्तों यहाँ पे देखेंगे कौन सा हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। ये ध्वनि का वेग सबसे कम स्टील में होता है दोस्तों, बिल्कुल गलत है। ध्वनि का वेग दोस्तों ठोस में सबसे ज्यादा आता है, ध्यान रखेंगे। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा आपका सी आपका रॉन्ग हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं रेडियो की खोज दोस्तों किसने की थी? देखिए रेडियो की खोज किसने किया तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर मार्कोनी। कौन होगा ये? मार्कोनी, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि सेल्सियस तथा फ़ारेनहाइट थर्मामीटर पर एक समान पाठ्यांक दर्शाएंगे, यानी दोस्तों दोनों पे कब एक समान पाठ्यांक होगा तो याद रखेंगे माइनस चालीस डिग्री सी पर। कितना पर? माइनस चालीस डिग्री सी, ऑप्शन यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि साबुन के बुलबुले का आंतरिक दाब दोस्तों जो होता है यह कैसा होता है? याद रखेंगे दोस्तों इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। ये वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है, ऑप्शन आपका बी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे पूछा जा रहा है कि फोटोग्राफी की फिल्म बनाने के लिए करें कि सिल्वर के कौन सा लवण का प्रयोग किया जाता है? तो याद रखेंगे फोटोग्राफी में दोस्तों किसका करते हैं, तो याद रखेंगे सिल्वर ब्रोमाइड। ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे ए आपका राइट जगह, ध्यान रखेंगे। दोस्तों ध्यान रखना, अगर आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड इस वीडियो को दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। और दोस्तों ध्यान रखना यहाँ पे डेली आपका दोस्तों आठ बजे मॉर्निंग में सेट आता है। कितना बजे? आठ बजे मॉर्निंग में आता है। और जब तक दोस्तों आपका एग्जाम होगा तब तक ये सेट आते रहेगा। और दोस्तों जब तक आपका सत्तर प्लस मार्क नहीं हो जाता तब तक यहाँ पे हम लोग मेहनत करते रहेंगे, ध्यान रखना इस चीज़ को। जब तक आपका सत्तर प्लस नहीं आता तब तक हम आपको छोड़ेंगे नहीं, ध्यान रखना।
जब तक आपका नहीं आता है। इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, आठ बजे आप लोग तैयार रहेंगे। नेक्स्ट देखें पे क्या पूछ रहे हैं कि वायु के संपर्क में रहने पर ब्लीचिंग पाउडर बेकार हो जाता है, क्यों? क्योंकि दोस्तों ध्यान रखेंगे इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। क्या होता है ये, इसका अपघटन द्वारा Cl क्या करता है, ये उत्पन्न करता है Cl2। ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं कि एक बीटा दोस्तों जो है कण उत्सर्जित होने से क्या होता है। तो दोस्तों ध्यान रखेंगे एक बीटा कण जब दोस्तों उत्सर्जित होता है तो याद रखेंगे परमाणु क्रमांक दोस्तों एक बढ़ जाता है, यानी कि परमाणु संख्या एक क्या होता है प्लस हो जाता है, एक प्लस हो जाता है। ऑप्शन में देखिए किस में है ऑप्शन दोस्तों आपका क्या है, आपका ये क्या हो जाएगा आपका पचासी का दोस्तों आंसर आपका क्या हो जाएगा, ये बी हो जाएगा। क्या होता है देखिए आपका इसी में है एक परमाणु दोस्तों क्या है, परमाणु क्रमांक एक यूनिट से बढ़ जाता है। ऑप्शन आपका बी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि घाव भरने के लिए निम्नलिखित में से किस विटामिन का सहायता लिया जाता है, घाव भरने के लिए। तो याद रखेंगे इसका क्या होगा, विटामिन सी। ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि निम्नलिखित में से किसमें भिन्नताएं दोस्तों उत्पन्न नहीं होती है, भिन्नताएं दोस्तों किसमें उत्पन्न नहीं होती, तो याद रखेंगे क्लोनिंग। क्या होगा ये क्लोनिंग, ऑप्शन आपका क्या होगा यहाँ पे बी आपका राइट है। दोस्तों देखते होंगे चींटी जब चलता है तो एक क्लोन में चलता है, ठीक है, ध्यान रखना, क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे कि बुलेट प्रूफ वस्त्र बनाने में कार्य के किसका प्रयोग करते हैं, बुलेट प्रूफ वस्त्र बनाना है तो याद रखेंगे दोस्तों इसका राइट आंसर पॉलीएमाइड। क्या होगा ये पॉलीएमाइड, ऑप्शन यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं कि लिक्विफाइड लिक्विड यहाँ पे क्या है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस यानी कि एलपीजी में कह रहा है कि मुख्य अवयव क्या होता है। तो एलपीजी में दोस्तों मुख्य अवयव याद रखेंगे आपका क्या होगा, इथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा आपका सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहे हैं कि उत्तक है, देखिए उत्तक दोस्तों एक क्या है बताना है, तो उत्तक दोस्तों याद रखेंगे समान कोशिकाओं का एक समूह। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा आपका सी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे दोस्तों मैथ है, देखेंगे देखिए क्या कर रहा है कि दो संख्याओं का दोस्तों लसा कर है कि मौसा का क्या है अट्ठाईस गुना है। दोस्तों मैथ जब भी दोस्तों आप लोग सॉल्यूशन करते हैं तो कॉपी पे जरूर सॉल्यूशन करना, ठीक है, और जो भी दोस्तों जो इंपॉर्टेंट हम ट्रिक बताते हैं या फार्मूला बताते हैं उसे जरूर लिखना, ठीक है, ध्यान रखना, क्योंकि दोस्तों दस मैथ मिनिमम आपसे पूछा ही जाएगा। दस में आपको कम से कम सात से आठ सही करना है, कम नहीं सात से आठ आपको सही करना है, ध्यान रखना इस चीज़ को। इसलिए फार्मूला जो भी लिखाते हैं या जो भी ट्रिक बताते हैं, जो भी बेसिक बताते हैं, जरूर इसको लिखते जाना। तो देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है कि लस जो है उसके मौस का अट्ठाईस गुना है। तो सबसे पहले इसमें मौसा हम लोग मान लेते हैं एच सी एफ दोस्तों जो है आपका एच सी एफ मान लेते हैं एक्स है, ठीक है। तो आपका दोस्तों एल सी एम क्या हो जाएगा, एल सी एम जो आपका क्या हो जाएगा अट्ठाईस एक्स हो जाएगा, यानी कि क्या है एच सी एफ का अट्ठाईस गुना है। अब देखिए इन दोनों का दोस्तों जोड़ दिया है, कितना दिया है सत्रह सौ चालीस दिया है, इन दोनों का जोड़ निकाल दीजिए तो अट्ठाईस और यहाँ पे एक्स, अट्ठाईस एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा उनतीस एक्स, उनतीस एक्स बराबर आपका कितना हो गया सत्रह सौ चालीस, ठीक है। अब इसको काटेंगे दोस्तों यहाँ पे तो साठ मरतबे कटेगा, कितना मरतबे साठ मरतबे कट जाएगा, यानी कि एच सी एफ आपका कितना निकला साठ निकला और आपका एल सी एम कितना निकला अट्ठाईस गुना साठ निकल गया, ठीक है। इसको आप लोग कॉपी पे बनाएंगे आसानी रहेगा।
देखिए अब यहाँ पे दोस्तों आपको लस और मस पता चल गया, लेकिन यहाँ पे आपका एक संख्या दे दिया आपका 240, दूसरी संख्या का दोस्तों अंकों का योग मांगा जा रहा है। तो सबसे पहले दूसरी संख्या निकालना पड़ेगा। तो सेकेंड नंबर बराबर दोस्तों फॉर्मूला क्या होता है, तो याद रखना क्या होता है, लस गुना मस बटा पहला संख्या, ठीक है। पहला संख्या यहाँ पे अगर पूछ दे तो लसा गुना मस बटे दूसरा संख्या, तो दूसरा संख्या यहाँ से पूछ रहा है तो लसा गुना यम से करेंगे तो साठ गुना आपका क्या हो जाएगा अट्ठाईस गुना साठ, यानी कि दोस्तों एलसीएम आपका कितना निकला अट्ठाईस गुना साठ बटे आपका देखिए कितना दिया है पहली संख्या 240 दिया है, तो छः चौके कितना हो जाएगा 24, और इसके बाद क्या हो जाएगा चार सत्ते अट्ठाईस, यानी कि कितना निकला 420, यानी कि छः सत्ता बयालीस, चार से बीस निकला। अब यहाँ पे देखिए दूसरा संख्या 420 निकला, लेकिन कह क्या रहा है दूसरी संख्या के अंकों का योग क्या है, तो अंकों का दोस्तों यहाँ पे योग देखिए चार और दो जोड़ेंगे तो छः होगा और छः में जीरो देंगे तो छः होगा, यानी कि अंकों का योग कितना हो जाएगा छः हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए पूछा जा रहा है कि ए बी का दोस्तों यहाँ पे दोस्तों ए मान निकालना है किसका, ए स्क्वायर बटे बी प्लस यहाँ पे बी स्क्वायर बटे ए। तो दोस्तों ध्यान रखेंगे इसको क्रॉस मल्टीपल गुना करना, क्रॉस मल्टीपल गुना करने से क्या होता है ये जब ऊपर जाएगा तो ये इसका साइन बदल जाएगा, यानी कि प्लस का चिन्ह है तो माइनस हो जाता है, और यहाँ पे दोस्तों आपका क्या है इसको अगर यहाँ पे करेंगे तो ये माइनस का चिन्ह यहाँ पे ऊपर में प्लस हो जाएगा, सेम रहेगा नीचे ऊपर, सेम रहेगा नीचे ऊपर, दोनों साइड गुना करके आप ए ए का मान यहाँ पे और बी का मान निकाल लेंगे, एक फॉर्मेट में आ जाएगा, यहाँ पे आप मान रख देंगे आपको मान निकल जाएगा। इसका राइट आंसर ये हो जाएगा ये नौ सौ सत्तर, ठीक है। और ये दोस्तों यहाँ पे सवाल ये बनाना बहुत ही लंबा हो जाएगा, इसका दोस्तों आप पीडीएफ में भी सॉल्यूशन देख लेंगे अगर आपको नहीं आता है, लेकिन आप खुद से एक बार प्रयास जरूर करना। चलिए इस पे देखेंगे क्या पूछ रहा है कि छब्बीस सौ को कह रहा है कि दो भागों में उधार दिया गया, पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से पाँच वर्ष में पहले दोस्तों यहाँ पे साधारण ब्याज और दूसरे भाग में दूसरे वर्ष में क्या करता है दूसरे भाग में यानी कि दो भाग में जो बांटा है तो उसमें क्या कर रहा है कि दोस्तों यहाँ पे दूसरे वर्ष दूसरे भाग में ये साढ़े चार पूर्णांक यहाँ पे क्या कर रहा है आपका साढ़े चार प्रतिशत आपका दर और छः वर्ष का यहाँ पे साधारण ब्याज बराबर है। तो दोनों का दोस्तों आपको भाग आपसे पूछा रहा है कि दूसरा भाग कितना होगा। तो उसमें यहाँ पे क्या करेंगे देखिए आपको बता देते हैं कैसे करना है। पहला भाग मान लेते हैं एक्स है तो दूसरा आपका क्या हो जाएगा छब्बीस सौ माइनस एक्स, दोनों का दोस्तों आप पी आर टी फार्मूला लगाएंगे और बराबर कर देना, बराबर करेंगे आपको नीचे हंड्रेड हंड्रेड कट जाएगा, आपको यहाँ से सॉल्यूशन आपको निकल जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। यहाँ पे राइट आंसर आपका जो हो जाएगा दोस्तों आपका ए निकलेगा कितना बारह सौ पचास, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, देखिए क्या यहाँ पे कह रहे कि sine three x minus twenty, तो sine three x minus twenty दोस्तों रहने देते हैं, ठीक है, sine three x minus twenty degree, ठीक है। ये कॉस को दोस्तों हम लोग नाइन्टी के फॉर्म में लिख सकते हैं, तो यानी साइन अगर लिखेंगे तो साइन नाइन्टी माइनस ये क्या हो जाएगा थीटा हो जाएगा, तो यहाँ पे साइन नाइन्टी माइनस अगर करेंगे तो थ्री वाई और माइनस ट्वेंटी हो जाएगा, हो जाएगा ना।
यानी कि दोस्तों ये क्या हो जाएगा, साइन साइन आपका कट गया, थ्री एक्स और दोस्तों यहाँ पे इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, थ्री एक्स प्लस आपका थ्री वाई हो जाएगा। अब बराबर देखिए आपका माइनस ट्वेंटी और माइनस ट्वेंटी भी कट जाएगा, बचा कितना नब्बे बचा, तो नब्बे यहाँ पे थ्री कॉमन ले लेंगे तो एक्स प्लस वाई बराबर आपका क्या हो जाएगा, नब्बे बट्टे तीन हो जाएगा, यानी कि दोस्तों एक्स प्लस वाई बराबर कितना निकला, तीस डिग्री निकल गया। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, तीस हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ से डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखें क्या पूछा जा रहा है कि समीकरण कह रहा है कि x माइनस पी बराबर x minus p into x minus q है, ठीक है, बराबर आर स्क्वायर है। मूल दोस्तों आपको जहां दोस्तों कह रहा है कि पी क्यू आर एक वास्तविक संख्याएं हैं तो हमेशा क्या होगा, तो हमेशा दोस्तों ये वास्तविक होगा, क्या होगा ये वास्तविक, ऑप्शन यहाँ से क्या होगा बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है कि देखिए इसको दोस्तों कैसे बनाएंगे, सबसे पहले आप दोनों साइड स्क्वायर लगाइए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर, अब माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका टू हो जाएगा, बराबर इधर क्या हो जाएगा चार हो जाएगा। ये माइनस दोस्तों यहाँ पे इधर जाएगा तो कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, चार छः हो जाएगा, कितना छः हो जाएगा। अब दोस्तों फिर से दोनों साइड स्क्वायर कीजिए, फिर से किए तो देखिए आपका क्या हो जाएगा एक्स पे पावर फोर प्लस एक्स पे पावर यानी वन बटे फोर, और इसके बाद देखिए आपका क्या हो जाएगा वन बटे एक्स पावर फोर, यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस, क्या होगा ये प्लस टू बराबर से जाकर छत्तीस, ये दो इधर घट जाएगा तो क्या हो जाएगा चौंतीस। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा आपका डी यहाँ से करेक्ट रहेगा, ठीक है। इस सबको भी दोस्तों आप लोग कॉपी पे जरूर बनाना, ठीक है, आसान है बनाना, दोनों साइड स्क्वायर करते जाना, आप बना लेंगे। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है, कह रहे कि 25 मीटर पर सेकेंड, क्या यहाँ पे 25 मीटर पर सेकेंड गति से दोस्तों चल रही गाड़ी 50 मिनट में कितने किलोमीटर तय करेगा। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे मीटर पर सेकंड में, यहाँ पे मिनट में, तो इसको भी हम लोग सेकंड में बदल लेंगे तो 60 से गुना करेंगे तब बदलेगा। तो डी बराबर हम लोग डायरेक्ट निकाल लेंगे, 25 गुना आपका क्या हो जाएगा 50 गुना 60 हो जाएगा। सभी के दोस्तों आप गुना करेंगे तो आपको कितना निकलेगा पचहत्तर हज़ार, कितना पचहत्तर हज़ार। और यहाँ पे क्या निकला मीटर में निकला एक हज़ार से आप भागा दे दीजिए, क्या निकल जाएगा ये पचहत्तर किलोमीटर, कितना पचहत्तर किलोमीटर। ऑप्शन यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा। चलिए सब देखेंगे क्या पूछ रहा है कि एक साइकिल का पहिया करके 500 चक्कर लगाता है पूरा करके 11 किलोमीटर चलता है, ठीक है। उस पहिए का व्यास 200 सेंटीमीटर में कितना होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, पहिया का दोस्तों जब भी चक्कर रहे पूरा तो उसको हम लोग परिधि भी निकालते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। तो टू पाई आर होता है परिधि, और यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा कितना चक्कर लगा रहा है पाँच हज़ार चक्कर, बराबर आपका क्या हो जाएगा ग्यारह ट्रिपल जीरो हो जाएगा। देखिए यहाँ पे दोस्तों सेंटीमीटर नहीं होगा, यहाँ पे मीटर होगा, क्या होगा यहाँ पे मीटर हो जाएगा, यानी कि एक हज़ार से गुना करेंगे क्या हो जाएगा आपका एक ग्यारह हज़ार आपका मीटर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे ये आपका तीन जीरो, ये तीन जीरो कट गया, कट गया। अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका बाईस, और यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए टू आर यहाँ पे लिख सकते हैं आप व्यास को, क्योंकि व्यास क्या होता है आपका त्रिज्या का दुगुना होता है, तो टू आर हो गया। यहाँ पे देखिए टू आर गुना यहाँ पे बाईस बटे सात और गुना यहाँ पे पाँच बराबर आपका ग्यारह हो गया, ठीक है। इसका आप लोग कैलकुलेशन करेंगे इसका निकल जाएगा आंसर। इसका दोस्तों आंसर कितना निकलेगा तो याद रखना आपका डी निकल जाएगा, सत्तर निकल जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है कि एक खिलौने के अंकित मूल्य का है कि 20% छूट करके उसके बिक्री मूल्य में कह रहा है कि 20% कमी कर देता है, नया बिक्री मूल्य दोस्तों यहाँ पे पूछा जा रहा है। दोस्तों ध्यान रखना, इस प्रकार के सवाल पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो देखिए यहाँ पे इसको कैसे बनाएंगे। सबसे पहले हम लोग दोस्तों यहाँ पे अंकित मूल्य लाते मान लेते हैं एक्स है, कितना है, एक्स है अंकित मूल्य, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अंकित मूल्य दोस्तों जो है अंकित मूल्य माइनस यहाँ पे करेंगे, कितना दे रहा है आपका 20% छूट दे रहा है, तो बेच कितना हो रहा है 80 में, बट आपका 100, ये बराबर दोस्तों कितना आपका हो रहा है, इसको कमी हो रहा है तो 20 रुपया का, तो बराबर ये 20 रुपया। यहाँ से दोस्तों आप करेंगे कैलकुलेशन, एक्स बराबर आपको कितना निकलेगा, 100 निकल जाएगा, कितना 100। अब यहाँ पे करें कि नया बिक्री मूल्य यानी कि दोस्तों ये 20% छूट वाला, तो 20% छूट दे दीजिए 100 पे, तो क्या हो जाएगा, 20% छूट मतलब 80 पे बेचा, 80 बटे एक सौ, एक सौ एक सौ कट गया, ये 80 इसका राइट आंसर, ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्या पूछ रहा है कि एक नल पी कर है कि टंकी को 16 मिनट में भर सकता है। क्यू जो है दोस्तों नल को टंकी यानी कि नल क्यू टंकी को दोस्तों जो है कितना देर में भरता है, 8 मिनट में खाली कर सकता है। क्या कर सकता है ये, ये क्यू खाली करता है 8 मिनट में। यदि टंकी पहले आधी से भरी हो, यानी कि दोस्तों पहले ही आधी से भरा है, आधा ही भरना है, यानी कि दोनों को आधा पे ही काम करना है, तो टंकी दोनों को दोस्तों है टंकी को दोनों नलों द्वारा पूरा खाली करने में कितना समय लगेगा। तो क्या करेंगे यहाँ पे एक बटे आठ माइनस आपका क्या हो जाएगा एक बटे सोलह, इसको दोस्तों एलसीएम लेंगे तो एक बटे सोलह हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे क्या हो जाएगा ये सोलह मिनट हो गया, लेकिन आधा पे ही काम कर रहा है तो एक बटे आपका दो, ये क्या हो जाएगा आठ मिनट, ये आठ मिनट इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन देख लीजिए सी में, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये था आपका खान सर का दोस्तों हम लोग न्यू सीरीज जो फोर्थ देख रहे थे उसमें ये सेट नंबर छः है। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा, अच्छा लगा तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना एंड इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर देना। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सेट में। जय हिंद।